हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल RS NOTES पर। और आशा करता हूं दोस्तों आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों Reet Series Solution आपके लिए लेके आए हैं। दोस्तों आपका जो रीट का एग्जाम होने जा रहा है उसके लिए हम रोज़ आपके लिए दोस्तों एक अलग विषय से अलग एक अलग टॉपिक के साथ वीडियो लेके आ रहे हैं दोस्तों। दोस्तों आज का हमारा विषय जो होगा वो होगा पर्यावरण अध्ययन और टॉपिक होगा दोस्तों बिल्कुल नया, यातायात के नियम। दोस्तों ये जो क्वेश्चन होंगे आपके जो पिछले एग्जाम्स में प्रश्न आए हुए हैं उसके आधार पर होंगे दोस्तों। हर एक क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण होगा कि जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बिल्कुल संबंध रखेगा दोस्तों। तीन नंबर का ये जो टॉपिक है दोस्तों आपका लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए होगा। तो वीडियो अंत तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करें। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न को सावधानी से देखिए। दोस्तों ये दे रखा है तो इसमें से हमें बताना है कि उपरोक्त यातायात संकेत का अर्थ क्या है। यातायात का संकेत है दोस्तों, ये संकेतक क्या है, किस चीज़ का है। जो क्वेश्चन है दोस्तों रीट लेवल वन एग्जाम 2012 में पूछा गया था, तो इस लिहाज से ये क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण हो जाता है दोस्तों। तो जो ये क्वेश्चन है दोस्तों, ये जो आकृति है वो किस पर है, किसका संकेत है? क्या ये मुख्य सड़क का है, संकड़ी पुलिया का है, रेलवे फाटक का है या खराब सड़क का है? तो दोस्तों ये ना तो मुख्य सड़क का है, ना संकड़ी पुलिया का है और ना रेलवे फाटक का है। ये है दोस्तों खराब सड़क का। जो यातायात संकेत दे रखा है दोस्तों ये कौन किसका है, खराब सड़क का संकेत है दोस्तों। ऑप्शन फोर्थ इसका जवाब होगा। ठीक है दोस्तों, वही क्वेश्चन कराएंगे दोस्तों जो बार बार पूछे गए हैं। अगला, निम्नांकित यातायात संकेत का अर्थ क्या है? ये जो क्वेश्चन है दोस्तों रीट लेवल वन एग्जाम 2011 में भी पूछा गया था। ये जो चिन्ह दे रखा है दोस्तों, संकेत दे रखा है, हमें बताना है कि ये संकेत किसका अर्थ देता है। क्या यह मुख्य सड़क है, पैदल पारपथ है, रेलवे क्रॉसिंग है या संकरी पुलिया है? तो देखिए इसमें दोस्तों ये जो सड़क है यहाँ तक बढ़ी हुई थी, ये आगे बढ़ी है, दोस्तों सबसे पहले तो हमें देखते हैं कि यहाँ पर लंबाई चौड़ाई ज़्यादा थी और एकदम से यहाँ पर कम हो गई, फिर और फिर बढ़ी। इसका कारण क्या है दोस्तों कि जो ये संकरी है, और संकरी कब हुई? क्योंकि यहाँ पर दोस्तों इसके नीचे चाहे नदी बह रही होगी या कोई नहर होगी। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? संकरी पुलिया है ये दोस्तों, ऑप्शन फोर्थ इसका जवाब होगा। ठीक है, कौन से यातायात संकेत का है? ये है संकरी पुलिया का, ऑप्शन फोर्थ दोस्तों। ठीक है, अगला है, सड़क पर किस ओर चलना चाहिए? सड़क पर किस ओर चलना चाहिए? दोस्तों जब हम ये सड़क मान लीजिए तो हमें किस तरफ चलना चाहिए? मान लीजिए हम उस तरफ जा रहे हैं तो हमें हमेशा बाईं तरफ चलना चाहिए, और मान लीजिए आ रहे हैं तो उस हमें बाईं तरफ चलना चाहिए। ठीक है, तो किस तरफ चलना चाहिए हमें? बाईं तरफ हमेशा सड़क के चलना चाहिए दोस्तों, ऑप्शन पहला इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला देखिए, सड़क के नियमों के संबंध में कौन सा तथ्य सही नहीं है? हमें चार तथ्य दे रखे हैं दोस्तों, इनमें से हमें बताना कि कौन सा सत्य नहीं है। तो पहला है कि सड़क पर जब भी जरूरत हो यू टर्न ले सकते हैं। दोस्तों इसमें पहला ही जो है ये गलत हो गया है। दोस्तों सड़क पर हम कभी भी यू टर्न नहीं ले सकते हैं। हमें जब भी मुड़ना हो तो हम आगे पीछे देख के चलते हैं कि हमें यू टर्न लेना है, कोई पीछे से आ तो नहीं रहा, कोई आगे से तो आ, आ तो नहीं रहा, तभी हम यू टर्न ले सकते हैं दोस्तों। तो पहला ही जवाब इसका गलत होगा दोस्तों, सड़क पर जब भी जरूरत हो यू टर्न ले सकते हैं। ठीक है, देख लीजिए तीनों ऑप्शन भी कि सड़क के बीच चौराहे पर लाल बत्ती होने पर स्टॉप लाइन के पहले रुकना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है दोस्तों, जब रेड या लाल बत्ती हो जाती है तो हमें रुकना चाहिए। अपने आगे वाले वाहन से पर्याप्त दूरी बनाए रखनी चाहिए ताकि दोस्तों एक्सीडेंट का जो है खतरा वो ना रहे। फोर्थ है, अस्पताल आदि स्थानों के पास हॉर्न का प्रयोग नहीं करना चाहिए जब तक यह अत्यावश्यकता न हो। ये बात बिल्कुल ठीक है दोस्तों। ठीक है, तो ये बात गलत थी कि पहला कि सड़क पर जब भी जरूरत हो यू टर्न ले सकते हैं, तो हमें तथ्य सही नहीं है वो छांटना था, तो इसका पहला होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखिए, सड़क पर वाहन चलाते समय निम्न में से किसका ध्यान रखना चाहिए? हमें चार ऑप्शंस दे रखे हैं दोस्तों, इनमें से हमें बताना है कि सड़क पर वाहन चलाते समय निम्न में से किसका ध्यान रखना चाहिए।
पहला है, रात्रि में डिपर का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों बिल्कुल ठीक बात है, जो गाड़ियाँ होती हैं दोस्तों उनके पीछे लिखा भी होता है यूज डिपर एट नाइट, तो हमें रात्रि में डिपर का प्रयोग करना चाहिए दोस्तों, बिल्कुल ठीक बात है। दूसरा, रेलवे क्रॉसिंग तिराहे या चौराहे या पैदल क्रॉसिंग पर रुके वाहन को ओवरटेक नहीं करना चाहिए। दोस्तों कभी भी ओवरटेक नहीं करना चाहिए, इससे जो है एक्सीडेंट का खतरा बना रहता है। बिल्कुल ठीक बात है, ऑप्शन दूसरा भी। अगला है, आगे वाले वाहन को ओवरटेक दाईं ओर से करना चाहिए। ये बात बिल्कुल ठीक है दोस्तों। हम मान लीजिए बाईं बाईं ओर जा रहे हैं और हमारे दोस्तों आगे एक ट्रक है, तो हमें इस तरफ से कभी भी जो है ओवरटेक नहीं करना चाहिए दोस्तों, इस तरफ से करना चाहिए, हमेशा देख के करना चाहिए। ये बात भी बिल्कुल ठीक है दोस्तों। तो उपरोक्त सभी दोस्तों इसके जवाब ठीक होंगे, तीनों ही जो हैं दोस्तों ये सही है। ठीक है, ऑप्शन फोर्थ इसका जवाब होगा। अगला देखिए, सड़क पर चौराहे की हरी बत्ती किसका संकेत होता है? सड़क पर चौराहे की जो हरी बत्ती है दोस्तों किसका संकेत होता है? दोस्तों जो रेड होती है, रेड लाइट, रेड लाइट होती है दोस्तों रुकने की, ठीक है। पीली बत्ती है दोस्तों अपने वाहन को चलाने की यानी चलने के लिए तैयार होने की, और जो ग्रीन लाइट होती है दोस्तों वो होती है आगे जाने की। तो इसमें पूछा कि हरी बत्ती किसका संकेत है, तो ये बात है दोस्तों चलने का। ऑप्शन पहला इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखिए, सड़क पर ये जो चिन्ह दे रखा है दोस्तों इसका अर्थ क्या है? ऑप्शन है रुको, पार मत करो, प्रवेश निषेध या ओवरटेक ना करें। तो दोस्तों ये दे रखा है कि इस तरफ जा रहे हैं और इस पर कांटा लगा रखा है दोस्तों, तो इसका अर्थ क्या होगा? ये होगा दोस्तों प्रवेश निषेध है। ऑप्शन तीसरा इसका जवाब होगा। ठीक है, क्या है? प्रवेश निषिद्ध है, यानी आप आगे नहीं जा सकते, इसका अर्थ ये है दोस्तों। ठीक है, यही क्वेश्चन जो है बार बार पूछे जाते हैं दोस्तों, तो एक भी क्वेश्चन आप मिस ना कीजिएगा, कोई भी जो संकेत आप भूलिएगा नहीं। अगला, निम्नांकित यातायात संकेत का आशय क्या है? ये हमें संकेत दे रखा है दोस्तों, हमें इसका अर्थ बताना है। ऑप्शन है पीछे जाओ, गंतव्य स्थल, पीछे मुड़ना या यू टर्न निषेध।
तो दोस्तों ये है, ये दे रखा है कि यू टर्न इसमें ले रखा है दोस्तों और यहाँ पर कांटा लगा रखा है यू टर्न पर। तो इसका आंसर क्या होगा, यानी हम यू टर्न नहीं ले सकते हैं, तो यू टर्न निषेध इसका जवाब होगा दोस्तों, ऑप्शन फोर्थ। ठीक है, अगला देखिए, निम्न चित्र को ध्यान से देखकर बताएं कि यह किसका यातायात चिन्ह है। दोस्तों ये दे रखा है हमें, ये दे रखा है कि हमें बताना है कि ये यातायात चिन्ह किसका है। ऑप्शन है पुलिया, गार्ड सहित रेलवे फाटक, नदी या स्पीड ब्रेकर। दोस्तों ये पुलिया तो है नहीं, ना ही नदी है, रह गए हैं दो और चार। स्पीड ब्रेकर होता है दोस्तों ऐसे ऐसे होता स्पीड ब्रेकर, तो ये भी नहीं होगा। तो क्या होगा, गार्ड सहित रेलवे फाटक इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन दूसरा इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला देखिए, निम्न यातायात चिन्ह किसका प्रतीक है। ये चिन्ह दे रखा है दोस्तों, देखिए इसमें दो बच्चे हैं दोस्तों जा रहे हैं, तो इस यातायात का चिन्ह है दोस्तों। आपके सामने ऑप्शन है स्कूल, खेल का मैदान, अस्पताल या सिनेमाघर। तो ये बच्चे जा रहे हैं दोस्तों स्कूल में। निम्न यातायात चिन्ह है दोस्तों, यह स्कूल जाने का संकेत, ऑप्शन पहला, यानी कि कोई सड़क होगी दोस्तों और उसके पार जो है स्कूल होगा, तो वहाँ पर बोर्ड लगा रखा होगा कि आप स्कूल में जाने वाले बच्चों के लिए रास्ता, यानी अपनी गाड़ियों को रोकें ताकि जो बच्चे हैं वो आराम से आसानी से स्कूल में जा सकें सड़क पार करके दोस्तों। तो पहला इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखिए, सड़क पर प्रदर्शित निम्न संकेत चिन्ह का क्या आशय है। दोस्तों ये हमें संकेत दे रखा है, यातायात संकेत, इसका हमें आशय बताना है कि इसका अर्थ क्या है। क्या ये बस्ती है, पहाड़ है, स्पीड ब्रेकर है या फाटक है। दोस्तों ये बस्ती तो है नहीं, ना ही पहाड़ है और ना ही दोस्तों ये फाटक है। तो ये क्या है, स्पीड ब्रेकर या खराब सड़क है दोस्तों। ये हमें पहले ही बताया था, ये है दोस्तों, ये हो तो क्या है, ये स्पीड ब्रेकर है या ये खराब सड़क है। ठीक है, ऑप्शन तीसरा इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखिए, दाएं मुड़ना वर्जित है को निर्देशित करने वाला यातायात संकेत कौन सा है? दाएं मुड़ना जो है वर्जित है को निर्देशित करने वाला यातायात संकेत कौन सा है? दाएं दोस्तों किस तरफ होता है? ये होता है दोस्तों इस तरफ, ठीक है। और वर्जित कह रखा है दोस्तों, तो वर्जित क्या होगा, यानी उस पर कांटा होगा, ठीक है, और ऐसे गोल दायरा होगा दोस्तों। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है सही है? किस तरफ है? ये उस तरफ है, ये नहीं हो सकता, ये नीचे की तरफ है, ये भी नहीं है, ये उस तरफ है दोस्तों, ये हो सकता है, और ये भी नहीं हो सकता है दोस्तों। तो ऑप्शन तीसरा इसका जवाब होगा, यानी कि दाएं मुड़ना वर्जित है, इसका चिन्ह होगा ये, ऑप्शन तीसरा दोस्तों इसका जवाब होगा, ठीक है। अगला देखिए, गिव वे, गिव वे का चिन्ह है दोस्तों ये, साथ में प्रदर्शित सड़क पर चिन्ह एक अनिवार्य सड़क चिन्ह है, यह बताता है। गिव वे साथ में प्रदर्शित सड़क चिन्ह एक अनिवार्य सड़क चिन्ह है, यह क्या बताता है दोस्तों? ऑप्शन हैं चलो, पीछे वालों को रास्ता दो, आगे चलो या आगे तीव्र ढलान है। दोस्तों चलो का मतलब नहीं है ये, गिव वे का होता है मतलब पीछे वालों को रास्ता दो। गिव वे का मतलब होता ये है कि दोस्तों रास्ता दो, यानी कि पीछे जो आपके आ रहे हैं उनको चलने के लिए आप रास्ता दीजिए, गिव वे का मतलब होता है दोस्तों। ऑप्शन दूसरा इसका जवाब होगा, ठीक है। अगला देखिए, आगे खतरनाक गड्ढा या झुकाव की सूचना देने वाला सड़क चिन्ह कौन सा है? आगे खतरनाक गड्ढा है, ठीक है। दो चार ऑप्शन हम देख लेते हैं। पहला देखिए, पहला है इस प्रकार से दोस्तों, पहला किस प्रकार से है? इस प्रकार से है। तो हमने बताया था इस ये क्या होता है, स्पीड ब्रेकर होता है दोस्तों ये, तो ये नहीं हो सकता है, पहला गलत होगा, ठीक है। दूसरा है, दूसरा है दोस्तों ये, इसमें जो है एक गाड़ी है दोस्तों, वो एक कहाँ पर चल रही है, ये चल रही है दोस्तों एक ढलान के ऊपर ऊपर चढ़ रही है, लेकिन जो आगे खतरनाक गड्ढा है ये नहीं है दोस्तों, ऑप्शन दूसरा भी ये गलत होगा, ठीक है। आगे जो है एक गाड़ी जो है वो क्या कर रही है, नीचे की ओर आ रही है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे गड्ढा तो है नहीं, तो तीसरा तो जवाब भी इसका गलत होगा, ठीक है। फोर्थ दोस्तों, फोर्थ दो है कैसे कर रखा है, फोर्थ हो रखा है दोस्तों ऐसे ऐसे, तो यहाँ पर हमें गड्ढा जो है साफ साफ नजर आ रहा है दोस्तों, ठीक है। तो क्या होगा, आगे खतरनाक गड्ढा है, ये चिन्ह होगा दोस्तों ऑप्शन फोर्थ, ठीक है दोस्तों।
अगला देखिए, वह सड़क चिन्ह है कौन सा है जो आगे चौराहा आने का संकेत देता है? वह सड़क चिन्ह है कौन सा है जो आगे चौराहा आने का संकेत देता है? तो देख लेते हैं ऑप्शन वाइज। जो पहला है दोस्तों वो है आपका क्या है, यह आपका अस्पताल का चिन्ह है दोस्तों, ठीक है। अगला है दोस्तों, इसमें ये ऐसे दे रखा है, इसमें दो रास्ते हैं दोस्तों, ये भी चौराहे का संकेत नहीं है, ठीक है। अगला ये है दोस्तों, इसमें चार राह हैं दोस्तों, चौराहा होता ही है कि चार राहों का समूह है, ठीक है। तो तीसरा है दोस्तों, और फोर्थ है तीन राहों का समूह, लेकिन हमें पूछ क्या रखा है कि चौराहा आने का संकेत है दोस्तों, ऑप्शन तीसरा, ठीक है। तो उसका जवाब क्या होगा, जो है जो आगे चौराहा आने का संकेत होगा, ऑप्शन तीसरा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन तीसरा। अगला देखिए, सड़क पर मरम्मत कार्य चालू होने पर वहाँ कौन सा सड़क चिन्ह प्रदर्शित किया जाना चाहिए? मान लीजिए कोई सड़क है दोस्तों, उसका निर्माण कार्य चालू है, तो वहाँ पर सड़क चिन्ह कौन सा लगाना चाहिए? तो ये दोस्तों, ये तो पहला तो है जो है आदमी चल रहा है दोस्तों सड़क पर, ठीक है, ये तो हो नहीं सकता, यहाँ पर मरम्मत का कार्य नहीं चल सकता क्योंकि सड़क बनी हुई है तो इसलिए आदमी चल रहा है। दूसरा है जो बच्चे हैं दोस्तों स्कूल पे जा रहे हैं, स्कूल में जा रहे हैं दोस्तों, सड़क द्वारा ही जा रहे होंगे, तो सड़क पर मरम्मत का कार्य है दोस्तों यहाँ पर नहीं हो सकता क्योंकि सड़क तो बनी हुई है, तो ये भी नहीं हो सकता। तीसरा है यहाँ पर जो है दोस्तों गड्ढे हैं, लेकिन जो है गड्ढे दोस्तों ये मिट्टी के हैं, तो ये भी नहीं हो सकता दोस्तों। अगला एक आदमी जो है सड़क का कार्य कर रहा है दोस्तों, सड़क पर मरम्मत का कार्य कर रहा है, तो ऑप्शन फोर दोस्तों इसका जवाब होगा, ठीक है। सड़क पर मरम्मत कार्य चालू होने पर संकेत होगा दोस्तों ऑप्शन फोर्थ, ठीक है दोस्तों। अगला देखिए, निम्न में से किस सड़क निर्देश की अवहेलना करने पर यातायात पुलिस द्वारा वाहन उठा लिया जाता है? निम्न में से किस सड़क निर्देश की अवहेलना करने पर यातायात पुलिस द्वारा वाहन उठा लिया जाता है?
तो दोस्तों वाहन कब उठा ले जाता है? सबसे पहले तो हम ये बता करते हैं कि दोस्तों मान लीजिए हमने ऐसी जगह पर कोई अपनी गाड़ी जो है, अपनी बाइक जो है, अपना कुछ भी वाहन है दोस्तों, ऐसी जगह पर पार्क कर दिया है जहाँ पर हमें नहीं करना चाहिए था, जहाँ पर जो है दोस्तों क्या होगा, जो है लोगों को है जो समस्या उत्पन्न होगी, वहाँ पर हमने दोस्तों गाड़ी को पार्क कर दिया है। इससे दोस्तों क्या होगा, ये जो यातायात पुलिस है अपनी आपकी गाड़ी को उठा लेगी। तो इसका चिन्ह कौन सा होता है? इसका चिन्ह होता है दोस्तों ऑप्शन पहला। इसमें कह भी रखा है कि जो वर्जित का निशान इसमें दे रखा है दोस्तों, ठीक है। जो सड़क निर्देश की अवहेलना करने पर यातायात पुलिस द्वारा वाहन उठा लिया जाता है वो निर्देश है ऑप्शन पहला दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, आगे सड़क पर बाएँ चिमटा मोड़ यानी यू टर्न है, कौन निर्देशित करने वाला सड़क चिन्ह है, कौन सा है? आगे सड़क पर बाएँ चिमटा या यू टर्न है को निर्देशित करने वाला सड़क चिन्ह है कौन सा है? तो बायां किस तरफ होता है दोस्तों? बायां होता है उस तरफ, ठीक है। तो ये तो हो नहीं सकता पहला, क्योंकि ये दाएँ तरफ है, और ना ही दोस्तों हो सकता है ये। तो अरे बचे हुए हैं दूसरा और तीसरा। तो देखते हैं चिमटा क्या होता है दोस्तों। चिमटा जो है यानी कि यू टर्न जो है यू की तरफ होता है। ये दोस्तों यू की साइड नहीं है, ये यू की तरह है, ठीक है दोस्तों। तो ये भी नहीं हो सकता, तो इसका जवाब क्या होगा, ऑप्शन दूसरा। तो बाएँ चिमटा मोड़ यानी यू टर्न है, ऑप्शन दूसरा इसका चिन्ह है दोस्तों, ऑप्शन दूसरा, ठीक है दोस्तों। अगला देखिए, यातायात चिन्ह क्या निर्देशित करता है? ये जो हमें चिन्ह दे रखा है यातायात चिन्ह, हमें बताना है कि ये किस अर्थ को सूचित करता है। चार ऑप्शन हैं। पहला है आगे सकड़ी यानी संकरी पुलिया है, आगे संकरी सड़क है, या आगे मध्यम चढ़ाई है, या आगे नदी है। दोस्तों ये सड़क थी, देखिए चिन्ह जो दे रखा है सड़क थी, फिर वो संकरी होती गई, तो इसका जवाब क्या होगा, ये आगे संकरी सड़क है, ऑप्शन दूसरा इसका जवाब होगा दोस्तों, ठीक है। आ गया समझ में? आगे चलते हैं। अगला, सड़क पर आगे आने वाले दाईं तरफ के मोड़ को बताने हेतु उससे पहले सड़क पर कौन सा चिन्ह लगाया जाएगा? सड़क पर आगे जाने वाले दाईं तरफ के मोड़ को बताने हेतु उससे पहले सड़क पर कौन सा चिन्ह लगाया जाएगा?
तो ये चिन्ह लगाया जाएगा दोस्तों ऑप्शन तीसरा, सड़क पर आगे आने वाली दाईं तरफ के मोड़ को बताने के लिए ऑप्शन तीसरा, क्योंकि दाईं तरफ मुड़ रहा है दोस्तों, ठीक है, ये बाईं तरफ मुड़ रहा है, ये तो हो नहीं सकता। और ये जो है दो रास्ते हैं दोस्तों, यहाँ पर दो रास्ते कट रहे हैं, ये भी नहीं हो सकता। तो ऑप्शन तीसरा इसका जवाब हो दोस्तों, ठीक है, दाईं तरफ ये मुड़ रहा है। तो लीजिए दोस्तों, आपकी वीडियो होती है यहाँ पर कंप्लीट। आशा है आपको ये जो वीडियो है पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर बताइएगा और RS NOTES चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए रोचक प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।